बीस, विविध, आधुनिक भारत। प्रश्न एक, आनंद मठ के लेखक कौन हैं? A. Rabindranath Tagore, B. Bankim Chandra Chatterjee, C. Sarojini Naidu, D. Aurobindo Ghosh. Uttar B. Bankim Chandra Chatterjee. प्रश्न दो, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? A. Mahatma Gandhi, B. Jayaprakash Narayan, C. Vinoba Bhave, D. Ram Manohar Lohia. उत्तर सी. विनोबा भावे। प्रश्न तीन, लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन हैं? A. Mahatma Gandhi, B. Rabindranath Tagore, D. Aurobindo Ghosh. Uttar D. Arvind Ghosh. प्रश्न चार, बंगाल की एशियाटिक रिपीट, बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी में स्थापित के प्रवर्तक थे A. Warren Hastings, B. Sir William Jones, C. James Mackintosh, D. James Prinsep. Uttar B. Sir William Jones. प्रश्न पाँच, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? ए. साइमन आयोग का प्रस्ताव, बी. क्रिप्स प्रस्ताव, सी. माउंटबेटन योजना, डी. कैबिनेट मिशन योजना। उत्तर डी. कैबिनेट मिशन योजना। प्रश्न छह, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता थे A. C V Raman, B. Rabindranath Tagore, C. Hargobind Khorana, D. Amartya Sen. Uttar B. Rabindranath Tagore. प्रश्न सात, हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम कहाँ से संकलित है? ए. चित्रा, बी. गोदान, सी. डाकघर, डी. आनंद मठ। उत्तर डी. आनंद मठ। प्रश्न आठ, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? ए. विक्रम संवत, बी. कली संवत, सी. शक संवत, डी. इनमें से कोई नहीं। उत्तर सी. शक संवत। प्रश्न नौ, दिल्ली व केंद्रीय सचिवालय के उत्तरी और दक्षिणी खंडों का वास्तुविद कौन था? A. Edward Lutyens, B. Herbert Bakers, C. Robert Todd Tussell, D. Antonin Raymond. Uttar A. Edward Lutyens. प्रश्न दस, निम्नलिखित में से कौन सी कृति रविंद्रनाथ टैगोर की नहीं है? A. Chitra, B. Kapal Kundala, C. The court dancer, D. Chitrangada. Uttar B. कपाल कुंडला। पृष्ठ संख्या 126। प्रश्न 11, भारत की शासन व्यवस्था में पहली बार प्रतिनिधि एवं लोकप्रिय तत्वों को समाविष्ट करने का प्रयास किस माध्यम से किया गया था? ए. 1861 का भारतीय परिषद अधिनियम, बी. अठारह सौ बानवे का भारतीय परिषद अधिनियम, सी. 1909 का भारतीय परिषद अधिनियम, डी. 1919 का भारत सरकार अधिनियम।
उत्तर है बी, अठारह सौ बानवे का भारतीय परिषद अधिनियम। प्रश्न बारह, किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण हुआ था? A Elgin, B Curzon, C Minto, D Hardinge. Uttar D Hardinge. प्रश्न तेरह, नई दिल्ली शहर के रूपांकन में कौन शामिल था? ए एडवर्ड ल्यूटियंस और Edward Baker, B F S Growse और एग, सी आर एफ चिशोल्म और H Irwin, D G Witent और स्विन फॉन जेबक। उत्तर ए एडवर्ड ल्यूटियंस और एडवर्ड बेकर। प्रश्न चौदह, किसने अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज स्थापित किया था, जो बाद में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का केंद्र बन गया? A Madan Mohan Malviya, B Lord Dufferin, C Annie Besant, D Ishwar Chandra Vidyasagar. Uttar C Annie Besant. प्रश्न पंद्रह, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? A Annie Besant, B Sarojini Naidu, C Vijayalakshmi Pandit, D madam Bhikaji Cama. प्रश्न सोलह, देवदास उपन्यास के रचनाकार हैं? A Premchand, B Sharat Chandra Chattopadhyay, C Maithili Sharan Gupt, D Phanishwar Nath Renu. Uttar B Sharat Chandra Chattopadhyay. प्रश्न सत्रह, चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? A Sharat Chandra Chatterjee, B Bankim Chandra Chatterjee, C Rabindranath Tagore, D Tarashankar Bandopadhyay. Uttar सी रविंद्रनाथ टैगोर। प्रश्न अठारह, प्रेम पचीसी के रचनाकार हैं? A Premchand, B Phanishwar Nath Renu, C Jaishankar Prasad, D Mahadevi Verma. Uttar ए प्रेमचंद। प्रश्न उन्नीस, क्षुधित पाषाण या हंगरी स्टोन्स के रचयिता कौन है? A Jaishankar Prasad, B Sharat Chandra Chatterjee, C Rabindranath Tagore, D Premchand. Uttar सी रविंद्रनाथ टैगोर। प्रश्न बीस, विश्व इतिहास की झलक के रचयिता हैं, यानी ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के रचयिता हैं? A Jawaharlal Nehru, B Mahatma Gandhi, C Leo Tolstoy, D इनमें से कोई नहीं। उत्तर ए जवाहरलाल नेहरू। प्रश्न इक्कीस, सत्ताईस दिसंबर 1911 में पहली बार जन गण मन कहां पर गाया गया? A Mumbai, B Lucknow, C Kolkata, D Sabarmati. Uttar सी कोलकाता। प्रश्न 22, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? A Dadabhai Naoroji, B Syed Ahmad Khan, C Rabindranath Tagore, D James Hicky. Uttar D James Hicky. प्रश्न 23, द व्हील्स ऑफ हिस्ट्री नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? A Rajendra Prasad, B Ram Manohar Lohia, C Mansoor Alam, D Mohammad Ali Jinnah. Uttar B Ram Manohar Lohia.
प्रश्न 24 पोस्ट ऑफ़िस के लेखक कौन हैं? A Rabindranath Tagore, B Mulk Raj Anand, C Sharat Chandra Chatterjee, D Vishnu Sharma. उत्तर ए रविंद्रनाथ टैगोर। प्रश्न 25 निम्न में से किसे इस्पात का चौखटा यानी स्टील फ्रेम की संज्ञा दी गई? ए भारतीय नागरिक सेवा आईसीएस, बी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, सी स्वराज पार्टी, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर ए भारतीय नागरिक सेवा। प्रश्न 26 गोदान किसकी रचना है? A Premchand, B Rabindranath Tagore, C Dharmveer Bharti, D Suryakant Tripathi Nirala. उत्तर ए प्रेमचंद। प्रश्न 27 भारत भारती के रचनाकार हैं A Mahadevi Verma, B Ramdhari Singh Dinkar, C Suryakant Tripathi Nirala, D Maithili Sharan Gupt. उत्तर डी मैथिली शरण गुप्त। प्रश्न 28 सैडलर आयोग का संबंध किससे था? ए न्याय, बी राजस्व प्रशासन, सी पुलिस प्रशासन, डी शिक्षा। उत्तर डी शिक्षा। प्रश्न 29 ब्रिटिश ने भारत में प्रांतीय स्वायत्तता कब से लागू कर दिया था? A Morley Minto reforms act 1909, B Indian council act अठारह सौ बानवे, C Montagu Chelmsford reforms act 1919, D Bharat सरकार अधिनियम 1935। उत्तर डी भारत सरकार अधिनियम 1935। प्रश्न 30 खिलाफत आंदोलन का आरंभ किया था? A Fakhruddin Ali Ahmed, B Mohammad Ali Jinnah, C Abul Kalam Azad, D Ali बंधुओं ने। उत्तर डी अली बंधुओं ने। प्रश्न इकतीस भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? A Lord Dalhousie, B Lord Curzon, C Lord Wellesley, D Lord Cornwallis. उत्तर डी लॉर्ड कॉर्नवालिस। प्रश्न बत्तीस निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इंग्लैंड की रानी अठारह सौ अट्ठावन में भारत की महारानी घोषित हुई। दो, राजा जॉर्ज पंचम तथा रानी मैरी ने 1911 में दिल्ली दरबार रखा। इन कथनों में कौन सा या कौन से सही है? उत्तर है दोनों, एक और दो, दोनों कथन सही हैं। पृष्ठ संख्या 127, प्रश्न 33 अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की। A Girish Chandra Ghosh, B Harishchandra Mukherjee, C S N Banerjee, D Shishir Kumar Ghosh. Uttar D Shishir Kumar Ghosh. प्रश्न चौंतीस निम्न अखबारों में कौन सा मुख्यतः उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था? A New India, B Leader, C Young India, D Free Press Journal.
उत्तर है बी लीडर। प्रश्न पैंतीस, झंडा गीत किसने लिखा है? A Rabindranath Tagore, B Bankim Chandra Chatterjee, C Maithili Sharan Gupt, D Shyamlal Gupt Parshad. उत्तर डी श्यामलाल गुप्त पार्षद। प्रश्न छत्तीस, नागरिक सेवाओं सिविल सर्विसेज के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांततः स्वीकार किया गया। ए 1833 में, बी अठारह में, सी अठारह में, डी अठारह में। उत्तर बी अठारह में। प्रश्न सैंतीस, किस अधिनियम के तहत लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्द करने का अधिकार मिला था? ए रेगुलेटिंग एक्ट 1773, बी 1786 का एक्ट, सी सत्रह का चार्टर एक्ट, डी 1813 का चार्टर एक्ट। उत्तर बी 1786 का एक्ट। प्रश्न अड़तीस, उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं A Rabindranath Tagore, B Taraknath Gangopadhyay, C Swarna Kumari, D Bankim Chandra Chatterjee. Uttar D Bankim Chandra Chatterjee. प्रश्न उनतालीस, भारतीय राजनीति में उन्नीस के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया? A Aruna Asaf Ali, B Kamla Rani Singh, C Tarkeshwari Sinha, D Rabri Devi. Uttar A Aruna Asaf Ali. प्रश्न चालीस, वंदे मातरम गीत लिखा था ए रविन्द्रनाथ टैगोर ने, बी नवगोपाल मित्रा ने, सी बंकिम चंद्र चटर्जी ने, डी गिरीश चंद्र घोष ने। उत्तर सी बंकिम चंद्र चटर्जी ने। प्रश्न इकतालीस, किस वर्ष उड़ीसा बिहार से पृथक हुआ? ए 1930 में, बी 1933 में, सी 1936 में, डी 1937 में। उत्तर सी 1936 में। प्रश्न बयालीस, स्तंभ एक में अंकित नामों को स्तंभ दो में अंकित नामों से सुमेल कीजिए। स्तंभ एक में पुस्तकों के नाम दिए गए हैं और स्तंभ दो में उनके लेखक हैं और सही सुमेलित क्रम में उत्तर इस प्रकार है। A history of the freedom movement in India, लेखक हैं Tarachand. B history of the freedom movement in Bihar, इसके लेखक हैं K K Dutta. C precepts of Jesus, लेखक हैं Raja Ram Mohan Roy. D our Indian Musalmans, लेखक हैं डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। प्रश्न तैतालीस, अठारह का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया? A Lord Ripon, B Lord Lytton, C Lord Curzon, D Lord Minto. Uttar A Lord Ripon. प्रश्न चवालीस, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? A Ramnath Puri, B G D Kumar, C Lala Hardayal, D Taraknath Das. Uttar D Taraknath Das.
प्रश्न 45, इंडियन अनरेस्ट का लेखक कौन था? A Dada Bhai Naoroji, B Annie Besant, C Lala Lajpat Rai, D Valentine Chirol. Uttar D Valentine Chirol. प्रश्न 46, स्वदेश वाहिनी के संपादक थे? A C V Raman Pillai, B C N Mudaliar, C K Ramakrishna Pillai, D C R Reddy. उत्तर सी के रामकृष्ण पिल्लै। प्रश्न 47, निम्नलिखित में से किस भाषा में द इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था? ए अंग्रेजी, बी गुजराती, सी तमिल, डी उर्दू। उत्तर है सी तमिल। प्रश्न 48, हंटर कमीशन की रिपोर्ट पर किसके विकास पर विशेष जोर दिया गया था? ए बालिका शिक्षा, बी उच्च शिक्षा, सी प्राथमिक शिक्षा, डी तकनीकी शिक्षा। उत्तर सी प्राथमिक शिक्षा। प्रश्न 49, किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? A charter act 1833, B Indian council act 1861, C Indian council act अठारह सौ बानवे, डी इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। उत्तर बी इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। प्रश्न 50, निम्न में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? A Wellesley, B Hastings, C John Adams, D Dalhousie. उत्तर ए वेलेस्ली। प्रश्न 51, निम्नलिखित में सबसे बाद में क्या हुआ? ए हड़प नीति, बी बंगाल का विभाजन, सी स्थायी बंदोबस्त, डी सहायक संधि। उत्तर बी बंगाल का विभाजन। प्रश्न 52, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें। सूची एक में समाचार पत्रों के नाम, सूची दो में उनके संपादक। समाचार पत्र ए हिंदू, संपादक का नाम बी Sudharak, G K Gokhale, C Voice of India, Dada Bhai Naoroji, D Bengali, S N Banerjee. प्रश्न तिरपन, निम्न में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? ए रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, बी चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, सी भारत सरकार अधिनियम 1935, डी भारतीय संविधान। उत्तर ए रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। प्रश्न चौवन, पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला प्रथम भारतीय था? A Bal Gangadhar Tilak, B Dada Bhai Naoroji, C Motilal Ghosh, D Surendra Nath Banerjee. उत्तर ए बाल गंगाधर तिलक। पृष्ठ संख्या 128, प्रश्न 55, सूची एक को सूची दो के साथ सुमिलित कीजिए। सूची एक में समाचार पत्रों के नाम और सूची दो में उन्हें प्रारंभ करने वाले व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं। सही सुमिलित क्रम में उत्तर इस प्रकार हैं। A Bombay Chronicle, Firoz Shah Mehta, B Commonweal, Annie Besant, C Leader, Madan Mohan Malviya, D Searchlight, Sachchidanand Sinha. प्रश्न छप्पन, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? A C Rajagopalachari, B Rajendra Prasad, C Lord Mountbatten, D Lord Canning. Uttar A सी राजगोपालाचारी। प्रश्न सत्तावन, गोदान और गबन दोनों एक ही लेखक की रचनाएँ हैं, उनका नाम क्या है? A Rabindranath Tagore, B Munshi Premchand, C Kalidas, D Nirala. Uttar B Munshi Premchand. प्रश्न अट्ठावन, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू के संस्थापक थे? A doctor Radhakrishnan, B Gandhi ji, C Madan Mohan Malviya, D इनमें से कोई नहीं। उत्तर सी मदन मोहन मालवीय। प्रश्न उनसठ, guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी है? A Jawaharlal Nehru, B doctor Ram Manohar Lohia, C Abul Kalam Azad, D Sarojini Naidu. Uttar B doctor Ram Manohar Lohia. प्रश्न साठ, इनमें से कौन भारत में मुसलमानों की उच्च शिक्षा के लिए पथ प्रदर्शक बने? A Amir Ali, B Badruddin Tyabji, C Syed Ali Khan, D Sir Syed Ahmad Khan. Uttar D sir Syed Ahmad Khan. प्रश्न इकसठ, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के भारतीय व्यापार के एकाधिकार को उत्सादित कर दिया गया। दो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत ब्रिटिश संसद ने ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्णतः समाप्त कर भारत में सीधा शासन का उत्तरदायित्व ग्रहण किया। इन कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं? उत्तर है केवल दो। केवल दूसरा कथन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत ब्रिटिश संसद ने ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्णतः समाप्त कर भारत में सीधा शासन का उत्तरदायित्व ग्रहण किया, सत्य है। प्रश्न बासठ, निम्नलिखित विद्रोहों में से किसको बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में उल्लेख कर प्रसिद्ध किया? ए भील विद्रोह, बी रंगपुर तथा दीनापुर विद्रोह, सी विष्णुपुर तथा वीरभूम विद्रोह, डी संन्यासी विद्रोह। उत्तर डी संन्यासी विद्रोह। प्रश्न तिरसठ, lectures from Colombo to Almora निम्नलिखित में से किस एक के अनुभवों पर आधारित है? A Veer Savarkar, B Annie Besant, C Ramakrishna Paramahansa, D Swami Vivekananda. Uttar D Swami Vivekananda. प्रश्न चौसठ, मैडम भीकाजी कामा से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मैडम कामा ने वर्ष 1907 में पेरिस में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन में राष्ट्रीय ध्वज फहराया। दो, मैडम कामा दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव रहीं। तीन, मैडम कामा के माता पिता पारसी थे। उत्तर है केवल दो और तीन कथन सही हैं।
प्रश्न पैंसठ, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? प्रसिद्ध भारतीय लेखकों के नाम है और उनके सामने उनकी भाषा। A Raja Rao, Telugu. B Govind Trimbak Deshpande, Marathi. C Subramaniam Bharati, Tamil. D Tarashankar Joshi, Gujarati. उत्तर है ए राजा राव, तेलुगु, ये सुमेलित नहीं है। प्रश्न छाछठ, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वॉरेन हेस्टिंग्स प्रथम गवर्नर जनरल थे जिन्होंने भारत में ब्रिटिश ढांचे पर आधारित एक नियमित पुलिस बल स्थापित किया। दो, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट स्थापित किया गया। तीन, भारतीय दंड संहिता आईपीसी वर्ष 1860 में लागू हुई। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? उत्तर है दो और तीन। प्रश्न सड़सठ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में एक, भारतीय स्वायत्तता का उपबंध था। दो, एक संघीय न्यायालय या फेडरल कोर्ट की स्थापना का उपबंध था। तीन, केंद्र में अखिल भारत संघ का उपबंध था। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही हैं? उत्तर है एक, दो और तीन, यानी तीनों कथन सही हैं। प्रश्न अड़सठ, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? A Pitt's India Act Warren Hastings, B doctrine of lapse Dalhousie, C Vernacular Press Act Curzon, D Ilbert Bill Ripon. उत्तर है C Vernacular Press Act Curzon, ये सुमेलित नहीं है। प्रश्न उनहत्तर, 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कुछ विशेषताएँ थीं। एक, गवर्नरी प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति। दो, गवर्नरों को विधायी क्रियाओं में निषेधाधिकार या वीटो की शक्ति तथा स्वयं द्वारा विधि बनाना। तीन, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के नियम की समाप्ति। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? उत्तर है एक और दो कथन सत्य हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस, प्रश्न सत्तर, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? ए, वर्ष 1946 में प्रांतीय सभाओं द्वारा भारत की संविधान सभा चुनी गई। B Jawaharlal Nehru, M A Jinnah और वल्लभ भाई पटेल भारत की संविधान सभा के सदस्य थे। सी, भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जनवरी 1947 में हुआ। डी, भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को अंगीकृत किया गया। उत्तर है ए, वर्ष 1946 में प्रांतीय सभाओं द्वारा भारत की संविधान सभा चुनी गई। ये कथन सही है। प्रश्न इकहत्तर, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट आधार बनी। ए, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का, बी, भारत सरकार अधिनियम 1919 का, सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 का, डी, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 का। उत्तर बी, भारत सरकार अधिनियम 1919 का।
प्रश्न बहत्तर, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान निम्नलिखित वायसरायों पर विचार कीजिए। एक, लॉर्ड कर्जन, दो, लॉर्ड चेम्सफोर्ड, तीन, लॉर्ड हार्डिंग, चार, लॉर्ड इरविन। उत्तर ए, एक, तीन, दो, चार, यानी पहले है लॉर्ड कर्जन, उसके बाद लॉर्ड हार्डिंग, फिर लॉर्ड चेम्सफोर्ड और अंत में लॉर्ड इरविन। प्रश्न तिहत्तर, कथन ए। 1916 में मौलाना मोहम्मद अली तथा अबुल कलाम आज़ाद ने विधान परिषद से त्यागपत्र दे दिया था। कारण आर. विधान परिषद के सभी भारतीय सदस्यों के विरोध के बावजूद सरकार ने रॉलेट एक्ट को पारित कर दिया था। उत्तर है, ए गलत है, परंतु आर सही है। प्रश्न चौहत्तर, अठारह की वुड विज्ञप्ति में अभिव्यक्त शिक्षा का लक्ष्य था। ए, देशी भारतीयों के लिए रोज़गार के अवसर उत्पन्न करना। बी, भारत में पाश्चात्य संस्कृति का विस्तार। सी, अंग्रेज़ी भाषा के माध्यम का प्रयोग कर लोगों में साक्षरता को बढ़ाना। डी, परंपरागत भारतीय शिक्षा में वैज्ञानिक अनुसंधान तथा तर्क बुद्धिवाद का प्रवेश करवाना। उत्तर बी, भारत में पाश्चात्य संस्कृति का विस्तार। प्रश्न पचहत्तर 1942 के क्रिप्स मिशन का एक महत्वपूर्ण पहलू था। ए, भारत को किसी भी कोटि की स्वायत्तता देने की शर्त थी कि सभी भारतीय राज्यों को भारत संघ में शामिल होना होगा। बी, द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत पश्चात भारत संघ की स्थापना करना और उसे डोमिनियन पद प्रदान करना। सी, विश्व युद्ध के पश्चात भारत को संपूर्ण स्वतंत्रता तथा प्रभुत्व का दर्जा प्रदान करने की शर्त थी। डी, संपूर्ण भारत संघ के लिए एक ही संविधान की संरचना करना, किसी भी प्रांत के लिए पृथक संविधान का ना होना तथा सभी प्रांतों को संघीय संविधान मान्य होगा। उत्तर बी, द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत पश्चात भारत संघ की स्थापना करना और उसे डोमिनियन पद प्रदान करना। प्रश्न छिहत्तर 1935 के भारत रिपीट 1935 के भारत अधिनियम द्वारा प्रस्तावित फेडरल यूनियन में राजसी प्रांतों को शामिल करने के पीछे अंग्रेज़ों को रिपीट अंग्रेज़ों की असली मंशा थी। ए, राजसी प्रांतों पर और अधिक व प्रत्यक्ष राजनीतिक व प्रशासनिक नियंत्रण रखना। बी, उपनिवेश के प्रशासन में राजाओं को सक्रिय रूप से शामिल करना। सी, अंग्रेज़ों द्वारा समस्त राजसी प्रांतों के संपूर्ण राजनीतिक व प्रशासनिक अधिग्रहण को अंततः प्रभावी बनाना। डी, राष्ट्रवादी नेताओं के साम्राज्यवाद विरोधी सिद्धांतों को व्यर्थ करने के लिए राजाओं का इस्तेमाल करना। उत्तर डी, राष्ट्रवादी नेताओं के साम्राज्यवाद विरोधी सिद्धांतों को व्यर्थ करने के लिए राजाओं का इस्तेमाल करना। प्रश्न सतहत्तर, ब्रिटिश इंडिया के निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने सामूहिक कार्यचालन के स्थान पर विभाग या विभागीय पद्धति द्वारा वायसराय की कार्यकारी परिषद पर उनके प्राधिकार को और बल प्रदान किया? ए, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ, B, government of India act अठारह सौ अट्ठावन, सी, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे, डी, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। उत्तर ए, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ।
प्रश्न अठहत्तर, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। सूची एक में भारत के उपनिवेशीय सरकार के अधिनियम और सूची दो में उन अधिनियमों के अंतर्गत किए गए प्रावधान। सही सुमेलित क्रम में उत्तर इस प्रकार है। एक, चार्टर एक्ट 1813 और इसके प्रावधान है, भारत में कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। बी, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 इसके अंतर्गत कंपनी के निदेशकों को कंपनी के प्रबंध से संबंधित सभी पत्राचार व दस्तावेज़ ब्रिटिश सरकार को प्रस्तुत करने को कहा गया। सी, एक्ट ऑफ़ अठारह इसके अंतर्गत शासन का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित कर दिया गया। अगला है डी, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह और इसका प्रावधान है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को पूरी तरह विनियमित करने के लिए ब्रिटेन में बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल स्थापित करना। प्रश्न उन्यासी, सूची एक को सूची दो के साथ सुमिलित कीजिए। सूची एक में कुछ व्यक्तियों के नाम हैं और सूची दो में विषय। सही सुमिलित क्रम में सूची इस प्रकार है। A MacDonald communal award, B Linlithgow अगस्त प्रस्ताव, C Dalhousie doctrine of lapse, D Chelmsford dyarchy. पृष्ठ संख्या 130। प्रश्न अस्सी, भारत के विभाजन को टालने का अंतिम अवसर समाप्त हो गया था। ए क्रिप्स मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही, बी राजगोपालाचारी फार्मूले को अस्वीकार करने के साथ ही, सी कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही, डी वेवेल प्लान को अस्वीकार करने के साथ ही। उत्तर सी कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही। प्रश्न इक्यासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सरोजनी नायडू कांग्रेस की अध्यक्ष होने वाली प्रथम महिला थी। दो, सी आर दास ने जब कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया वे जेल में थे। तीन, एलन ऑक्टोवियन ह्यूम प्रथम ब्रिटिश नागरिक थे जो कांग्रेस अध्यक्ष बने। चार, एल्फ्रेड वेब अठारह सौ चौरानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। इनमें से कौन से कथन सही हैं? उत्तर दो और चार। यानी सी आर दास ने जब कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया वे जेल में थे और एल्फ्रेड वेब अठारह सौ चौरानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न बयासी, 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कौन सी एक विशेषता नहीं थी? ए, केंद्र के साथ ही राज्यों में द्वैध शासन। बी, द्विसदनी विधानमंडल, सी प्रांतीय स्वायत्तता, डी एक अखिल भारतीय संघ। उत्तर ए केंद्र के साथ ही राज्यों में द्वैध शासन। प्रश्न तिरासी, भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक चला। ए 1861 का इंडियन काउंसिल एक्ट, बी अठारह का इंडियन काउंसिल एक्ट, सी 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट, डी 1919 का गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट। उत्तर सी 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट। प्रश्न चौरासी, इसका प्रस्ताव मई में आया। इसमें अभी भी भारत को विभाजन मुक्त रखने की आकांक्षा थी, जिसका ब्रिटिश प्रांतों से मिलकर बने एक संघीय राज्य का स्वरूप होना था। उपयुक्त उद्धरण का संबंध है। ए साइमन कमीशन से, बी गांधी इरविन पैक्ट से, सी क्रिप्स मिशन से, डी कैबिनेट मिशन से। उत्तर डी कैबिनेट मिशन से। प्रश्न पचासी, उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धराशायी हो रहे थे, किस एक गवर्नर जनरल ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी? A Warren Hastings, B Lord Cornwallis, C Lord Wellesley, D Lord Hastings. Uttar D Lord Hastings. प्रश्न छियासी, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? A Mahatma Gandhi, B Jawaharlal Nehru, C Sardar Patel, D Abul Kalam Azad. उत्तर सी सरदार पटेल। प्रश्न सत्तासी, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। सूची एक में पुस्तकों के नाम और सूची दो में उनके लेखक। सही सुमेलित क्रम में उत्तर इस प्रकार है। A the first Indian war of independence, लेखक विनायक दामोदर सावरकर। बी आनंद मठ, लेखक Bankim Chandra Chatterjee. C life divine, लेखक श्री अरविंद। डी साधना, लेखक रविंद्रनाथ टैगोर। प्रश्न अट्ठासी, निम्नलिखित युग्मों में से कौन से सही सुमेलित हैं? एक Theodore Beck, Mohammedan Anglo Oriental College. दो इल्बर्ट बिल, रिपन। तीन फिरोज शाह मेहता, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। चार बदरुद्दीन तैयब जी, मुस्लिम लीग। उत्तर है एक, दो और तीन सही सुमेलित हैं, चौथा सुमेलित नहीं है। प्रश्न नवासी, निम्नलिखित का सही कालानुक्रम क्या होगा? एक वुड का एजुकेशन डिस्पैच, दो मैकॉले का मिनट ऑफ़ एजुकेशन, तीन द सार्जेंट एजुकेशन रिपोर्ट, चार हंटर रिपोर्ट। उत्तर सही कालानुक्रम इस प्रकार होगा। पहले मैकाले का मिनट ऑन एजुकेशन, उसके बाद वुड का एजुकेशन डिस्पैच, उसके बाद है हंटर रिपोर्ट, अंत में the Sargent education repeat the Sargent education report.